हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब तो आज मैं आप लोगों को एक नए रिजोट में लेके चल रही हूँ जिसका नाम है टॉकसिता रिजोट और ये और नाचल का एक बेस्ट रिजोट है अभी नया ही खुला है ज्यादा दिन नहीं हुआ इसे खुला हुआ तो आप देखें ये रिजोट बहुत चुके हैं हमने अपनी गाड़ी बाहरी पार्क के अब इस रास्ते सा में अंदर जाना है आप देख सकते हैं लोगों ने यहां भी अपनी गाड़ी को पार्क की है क्योंकि पार्किंग अरिया बहुत बढ़ा है और अभी हम एंट्री गेट के पास ही है तो अभी हम अंदर जाएंगे मगर उससे पहले यह वाल पे बना हुआ पैंटिंग में आपको दिखाना चाह रही थी बहुत खुबसूरत है और अभी हम अंदर जाएंगे और यहां पे एंट्री फिस आपका 50 रुपीस है पर परसन तो यहां पे सभी ले रहते हैं और भीर थी तो मैंने सोचा में आप लोगों को यह दिखा दू तो आप देखिए यह कितना खुबसूरत है रिजॉट और बहुत ही खुबसूरती से इसे बनाया गया है मैं पहले भी आया थी मगर इतना कुछ नहीं था उस समय अधर बेबी थोड़ा इधर पर देख लीजिए आप दे और काफे भीड़े थे उस दिन यहां पर यहां बाहर का खाना अलाव नहीं किया गया है आप देख सकते हैं यह यहां का रेस्टोरेंट है आप देखिए यह बार है यहां पर आप खानों का अधर कर सकते हैं आप देख के इन लोगों को कर रही है कैसा लगा रिजोर्ट आप लोगों को यहां पर पाफे भीड़ी और हमें एक पे कैवेश नहीं मिला तो हम बाहरी थे अपना सामान रखके और आप देखिए हम चैंज करने जा रहे हैं यहां से सीधे ही आपको जाना है तो आपको चैंजिंग रूम मिल जाएगी हमने चैंज कर लिया है और थोड़ा सा घुमने के बाद हम नहाने के लिए जाएंगे तो आप देख सकते हैं हम सभी तयार हैं नहाने के लिए पानी में हम सभी आपकी करते हुए आप देखिए आपकी करते हैं तो आपकी करते हैं तो आपकी करते हैं दोस्तों सभी लोग कितने इंजोई करें तोकसितार रिसोर्ट में यह मेरी बेहन वह मेरे भाई दोस्त बाँ मस्ति में है दोस्तों सभी लोग मस्ती में है यह मम करते हैं है दोस्तों के साथ एंजॉय करने के लिए और हम लोग भी आई थे बहुत ही अच्छा लगा पहले भी में आई थी मगर इतना अच्छा से ये बना नहीं था अब ये पुरा कंप्री थे अभी भी काम चली रहा था इस रेजर्ट में नहाने के बाद हम भी यहां चाते वाले जग महोची काम तो गाइस अब हम टॉक्सिता से बाहर जाएं ये रिजोट बहुत ही खुब सुर्ण तरिके से बनाया गया है और बहुत सुंदर है आप जरूर यहां आए बिलकुल नया रिजोट है और काफी भी रहती है यहां पर खाने पीने के शुविदाये भी बहुत अच्छी है ये रिजोट इतना अच्छा है कि मैं यहां फिर आना चाहूंगी तो देखती ही इसकी बात आने से यह रिसोट में और क्या-क्या बदलाओ देखने को मिलता है मगर आप जरूर यहां आए अपने फैमली के साथ बहुत अच्छा लगेगा बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है और फाइनली अब हम बाहर है तो आपको वीडियो कैसा लगा प्लिस कोमेंट में बताईएगा आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कोमेंट और शेयर कर देखेगा वीडियो देखने के लिए थाइनक्यू